आप सभी विद्यार्थियों का हमारे YouTube channel MySyllabus में स्वागत है। judge kaise bante hain इसकी पूरी प्रक्रिया आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसे आप अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपके मन में जो भी प्रश्न जज से रिलेटेड चल रहे होंगे उस सभी का उत्तर आपको इस वीडियो में मिलेगा। साथ में इसकी eligibility क्राइटेरिया, Salary, कोर्ट कितने प्रकार के होते हैं, सभी कुछ A to Z information judiciary से संबंधित इस वीडियो में मिलेगा। खास करके हमारे वैसे स्टूडेंट जो जुडिशरी में अपना करियर बनाना चाहते हैं, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हम आगे बढ़ें उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारा अपलोडेड वीडियो सबसे पहले आपको मिले और आपको इसका लाभ मिल पाए। सबसे पहले हम बात करते हैं कोर्ट कितने प्रकार के होते हैं। प्रायः बहुत सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनके मन में ये प्रश्न होगा कि भारत में कोर्ट कितने तरह के होते हैं। तो सबसे पहले हम कोर्ट के प्रकार जानते हैं। तो मुख्यतः कोर्ट तीन प्रकार के होते हैं। पहला Supreme कोर्ट, जिसको उच्च न्यायालय बोलते हैं, ये सर्वोच्च न्यायालय है, इससे ऊपर कोई कोर्ट नहीं होता है, जो पूरे इंडिया में एक ही है और वो दिल्ली में है। दूसरा है हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय। हाई कोर्ट Supreme कोर्ट से नीचे की अदालत है, ये पूरे राज्य में एक होता है। खास करके जो राज्य का कैपिटल होता है यानी राजधानी, वहाँ पे ये कोर्ट होता है। अभी भारतवर्ष में टोटल हाई कोर्ट की संख्या 25 है। तीसरा है District and Session Court. ये हाई कोर्ट से नीचे की अदालत होती है और ये सभी जिले में एक पाया जाता है। District and Sessions Court यानी जिला और सत्र न्यायालय की बात करें तो ये तीन तरह के होते हैं। पहला सिविल कोर्ट, दूसरा क्रिमिनल कोर्ट और तीसरा रेवेन्यू कोर्ट। सिविल कोर्ट को घरेलू न्यायालय यानी दीवानी न्यायालय कहते हैं, क्रिमिनल कोर्ट को फौजदारी न्यायालय बोला जाता है और रेवेन्यू कोर्ट को राजस्व न्यायालय बोला जाता है। हम आगे इसको डिटेल से समझने का प्रयास करेंगे। सिविल कोर्ट में सामान्य मुकदमे जैसे जमीन जायदाद से रिलेटेड मुकदमे लड़े जाते हैं। वहीं फौजदारी यानी क्रिमिनल कोर्ट की बात करें तो इसके नाम से जैसा है कि क्राइम से रिलेटेड जो भी मुकदमे होते हैं वो क्रिमिनल कोर्ट में लड़ा जाता है। वहीं राजस्व न्यायालय की बात करें तो टैक्स संबंधित जो भी केसेस होते हैं वो राजस्व यानी रेवेन्यू कोर्ट में लड़े जाते हैं। अब आइए जानते हैं कि how to become a judge यानी न्यायाधीश कैसे बने। तो इसके दो तरीके हैं। पहला तो एक्सपीरियंस के आधार पे कॉलेजियम द्वारा वरिष्ठ अधिवक्ताओं का चयन होता है और दूसरा फ्रेशर्स अगर हैं तो आपको स्टेट पीएससी के माध्यम से जुडिशियल सर्विस एग्जाम देना होगा, उसके थ्रू आपका सिलेक्शन होगा और इसी माध्यम से आप District और Session Court के जज भी बनेंगे।
दोनों ही केस में जज बनने के लिए सबसे पहले आपको एलएलबी के डिग्री की आवश्यकता है। एलएलबी दो तरीके से की जाती है। एलएलबी करने के लिए आप अगर ट्वेल्थ के बाद करना चाहते हैं तो आपको क्लैट का एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा, जिससे कि आपका एडमिशन किसी अच्छे एलएलबी कॉलेज में हो और आप फाइव इयर्स का एलएलबी कोर्स करें। या आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप किसी अच्छे कॉलेज से एलएलबी की डिग्री तीन साल में प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप फ्रेशर्स हैं तो आपको स्टेट पीएससीज का जुडिशियल सर्विस एग्ज़ाम देना होगा, उसके थ्रू आपका सिलेक्शन होगा और आप जज बनेंगे। तो जुडिशियल सर्विस एग्ज़ाम में आपको तीन चरण देने होंगे। पहला आपका प्रीलिम्स एग्ज़ाम होगा, अगर आप उसमें पास करते हैं तो मेंस होगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद ही आपका सिलेक्शन होगा। अब हम जानेंगे हाई कोर्ट के जज बनने के लिए क्या eligibility क्राइटेरिया है। तो सबसे पहले कैंडिडेट को भारत का नागरिक होना आवश्यक है। उसके बाद कम से कम 10 वर्षों के लिए किसी राज्य के अधीनस्थ न्यायालय में एक न्यायाधीश होना चाहिए, यानी कि एक उम्मीदवार को कम से कम 10 वर्षों का न्यायिक कार्यालय संभालने का अनुभव होना चाहिए भारत के किसी भी राज्य में, या वह किसी भी भारतीय राज्य के उच्च न्यायालय में एक अभ्यास वकील होना चाहिए और उसे न्यूनतम 10 वर्षों का अनुभव होना आवश्यक है। Supreme कोर्ट की जज की eligibility यानी योग्यता क्या हो, किस आधार पे उनका सिलेक्शन होता है, तो सबसे पहला योग्यता होना चाहिए कि वो भारत के नागरिक होने चाहिए। कम से कम पाँच साल के लिए उच्च न्यायालय का न्यायाधीश या दो से अधिक न्यायालयों में लगातार कम से कम पाँच वर्षों तक न्यायाधीश के रूप में कार्य कर चुके हों। तीसरा, किसी उच्च न्यायालय या न्यायालयों में लगातार दस वर्ष तक अधिवक्ता रह चुके हों और वह व्यक्ति राष्ट्रपति की राय में एक प्रतिष्ठित अधिवक्ता होना चाहिए। हमारे बहुत सारे विद्यार्थियों के मन में यह प्रश्न होगा कि जज और मजिस्ट्रेट में क्या अंतर होता है। तो जज प्रमुख मामूली संवैधानिक आपराधिक मामलों आदि के मुकदमे को सुनते हैं और उनका निर्णय सुनाते हैं। वहीं मजिस्ट्रेट जो होता है वो आमतौर पर छोटे अपराधों के मामले को जो मजिस्ट्रेट केवल जिला स्तर के अधीनस्थ न्यायालयों में मुकदमों को सुनता है और उन पे फैसले सुनाता है। जजों के Salary की बात करें तो सिविल और सेशन कोर्ट के जज को पैंतालीस हज़ार से अस्सी हज़ार तक की Salary दी जाती है। ये स्टेट टू स्टेट वेरी भी करता है। हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को ढाई लाख, हाई कोर्ट के अन्य न्यायाधीश को सवा दो लाख की Salary पर मंथ दी जाती है। वहीं Supreme कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को दो लाख अस्सी हज़ार और दूसरे जजों को और ढाई लाख तक की Salary दी जाती है। आप अपने प्रश्न कमेंट बॉक्स के जरिए भेजें, हम उसको आंसर करेंगे। इंडिया के सभी गवर्नमेंट जॉब्स का अपडेट, सिलेबस और करंट अफेयर्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।